हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर का बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी चटपटा नाश्ता। इसको आप मटर का नाश्ता या फिर मैसूर का मटर बोंडा भी कह सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। साथ ही साथ मैं इसके साथ खाने के लिए स्पेशल चटनी भी बनाना बताऊँगी, जिसके साथ खाने में ये मटर बोंडा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए झटपट से देर किस बात की, इनको बनाना शुरू करते हैं। मटर बोंडा बनाने के लिए आधा कप फ्रेश मटर ली है। अभी मटर का सीज़न है तो आपको फ्रेश मटर अवेलेबल हो जाएगी। मटर नहीं मिल पाती है तो फ्रोजन मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मटर को हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है। अभी इसे दरदरा पीस लेते हैं। इस तरह से हमने मटर को दरदरा पीस के तैयार कर लिया है। ज़्यादा बारीक पाउडर बनाकर तैयार नहीं करना है। इस तरह के बोंडे बनाकर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। अब इसके घोल तैयार करने के लिए हम एक बाउल में आधा कप दही लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच साबुत जीरा और आधा चम्मच नमक। इनको हम अच्छे से फेंट लेते हैं। अब हम इसमें ये हरी मटर जो दरदरा पीस के रखा था, उसे इसमें डाल देते हैं और इसे भी दही के साथ मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप मैदा। मटर, दही और मैदे का मेजरमेंट बराबर लेंगे हम और साथ में डाल देते हैं एक तिहाई कप चावल का आटा। चम्मच से नाप कर लेते हैं तो दो टेबलस्पून हम चावल का आटा लेंगे। इससे जो हमारे पकौड़े हैं वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो दो चम्मच सूजी भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून अदरक लहसुन दरदरी कुटी हुई। अदरक लहसुन को आप बारीक काट कर भी ले सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब ये जो दही वाला कप है उसी से हमने कप पानी लिया है। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ में ज़्यादा पानी नहीं डालें। अब इनको अच्छे से फेंट लेंगे और एक थिक बैटर तैयार करेंगे। इसमें कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये बैटर बना के तैयार कर लिया है। अब ये देखिए बैटर हमने बिल्कुल इसी तरह कंसिस्टेंसी का बनाना है। बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है। मैंने टोटल एक कप पानी लिया था जिसमें ये आधा कप पानी बच गया है। अब इसमें हम डालेंगे ये वन फोर्टी स्पून बेकिंग सोडा। बहुत ही कम मात्रा में इसे ले, चुटकी से एक चुटकी के बराबर ले।
इसे डालने से पकौड़े हमारे एकदम फूले फूले बनेंगे। अब इनको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इनको ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। तब तक हम इसकी चटनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है और इसमें एक टेबलस्पून के करीब ऑयल डाल देते हैं और गैस को हम लो फ्लेम पर रखेंगे। ये ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम ये दो टेबलस्पून मूंगफली ऐड करेंगे और इसी के साथ ऐड कर देते हैं दो टेबलस्पून चना दाल। भुने हुए चने हैं तो आप उसको भी ले सकते हैं। अब इन दोनों को भून लेते हैं। अब ये देखिए इनका कलर चेंज हो गया है, ये दोनों सिककर तैयार है। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं और इन्हें हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ये ठंडी हो गई है, इन्हें हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। थोड़े से टुकड़े मैंने कच्चे नारियल के लिए हैं, इसके ऊपर का ब्राउन वाला पार्ट काट कर हटा दिया है। इसी के साथ दो हरी मिर्च ली है, एक तिहाई कप दही डाल देंगे। चम्मच से ले रहे हैं तो चार टेबलस्पून दही ले। हाफ टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे। अब हम जार का ढक्कन बंद कर देते हैं और इसे पीस लेते हैं। खोल कर देख लेते हैं। अभी इसमें पानी की ज़रूरत है तो हम थोड़ा पानी दही वाले कप से डाल देते हैं। ये देखिए चटनी हमारी बहुत ही स्मूथ बनकर तैयार हुई है। जैसे मार्केट में मिलती है उसी तरह बनकर तैयार हुई है। खाने पर आपको मालूम भी नहीं पड़ेगा कि ये मूंगफली और चना दाल से बनी हुई चटनी है। अब इनको एक बोल में निकाल लेते हैं और इसे छौंक की तैयारी कर लेते हैं। चटनी में छौंक लगाने के लिए हमने लिया है गैस पर एक तड़का पैन और इसमें एक टेबल स्पून जितना ऑयल डाल देते हैं। थोड़ी सी राई हम इसमें डाल देते हैं। राई चटकने लगी है, दो लाल मिर्च डाल देते हैं और पाँच से छः कड़ी पत्ते इसमें डाल देते हैं। ये तड़का हमारा बनके तैयार हो गया है। अब इसे हम चटनी में डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। ये चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। ये बहुत ही स्वादिष्ट चटनी बनी है, बिल्कुल मार्केट के जैसी। जब आप इसे बनाओगे तभी आपको पता चलेगा। अब चटनी तैयार है, अब हम इसके पकौड़े बना लेते हैं। बैटर रखे हुए यहाँ पर लगभग दस मिनट हो चुके हैं और बैटर भी काफ़ी अच्छे से फूल गई है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ इनको फ्राई करने के लिए। अब मैंने रख दिया है गैस पर ऑन करके कढ़ाई में ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। तो ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें से अच्छी सी हीट आ रही है। तो हमने जो बटर बनाया था उसमें ये थोड़ा थोड़ा बटर लेकर ऑयल में छोड़ते जाएंगे पकौड़े की तरह। पकौड़ा अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब हम इनको नीचे से सिकने देते हैं, उसके बाद ही हम इसको पलटना है। पकौड़े डालते ही इनको ना पलटे, नहीं तो टूट भी सकते हैं।
अब ये देखिए पकौड़े नीचे से सिक गए हैं। अब हम इनको पलटेंगे। तो देखिए कितने फूले फूले बने हैं। इसी तरह से हमें इन्हें दोनों साइड से गोल्डन क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं सेकना है। तो ये देखिए एकदम से गोल्डन क्रिस्पी हो गए हैं हर तरफ से, कितने करारे करारे लग रहे हैं। अब हम इनको टिश्यू पेपर पर निकाल लेते हैं, जिससे कि इनका जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। तो इसी तरह से हम बाकी बचे पकौड़ों को भी हम फ्राई कर लेते हैं। उसी तरह से उलटते पुलटते फ्राई करेंगे। तो ये देखिए पकौड़े भी काफ़ी अच्छे से गोल्डन क्रिस्पी हो गए हैं। अब इन्हें भी हम ऑयल में से निकाल लेते हैं। काफ़ी फुले फुले पकौड़े बने हैं। तो ये लीजिए हमारे गर्मा गर्म बोंडा सर्व करने के लिए तैयार है। तो अब मैं इनको तोड़कर दिखाती हूँ कि ये कितनी क्रिस्पी बने हैं। ये देखिए तोड़ने से आपको पता चल रहा होगा कि अंदर से ये फ्लफी बने हैं। देखिए बहुत ज़्यादा फ्लफी है और बहुत ज़्यादा करारे। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। I hope आपको मेरी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।